नमस्कार दोस्तों मैं मनिश शर्मा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने चेनल शाइनिंग इंडिया पर दोस्तों आज के वीडियो में जानिये राजस्थान राज्ज के एक खुपसूरत शहर बास्वाडा की जानकारी और परेटन इस्तलों के बारे में तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ लेकिन हाँ चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजेगा क्योंकि हम ऐसे वीडियो बनाते रहतें दोस्तों बास्वाडा राजस्थान राज्ज में स्तीत एक शान्दार शहर है जिसका नाम बास यानी बंबु से संबंदी थे समुन्द्र तल से इस शान्दार नगर की उचाई 302 मिटर यानी 901 फिट है बास्वाडा शहर का निर्मान महारावल जगमल सिंग जी ने करवाया था यहां का पिन कोट 327-001 है दोस्तों अब बात करते हैं बास्वाडा शहर के प्रमुक परिटन इस्थलों के बारे में नमबर एक अंधेश्वर प्राशर्वनाजी यह एतियासिक इस्थान बास्वाडा जिले की कुशलगड तहसिल में इस्तित है यह एक प्रमुक जेन मंदिर है यहां प्राप्त शिलालेखों का संबंद दस्वी शताबदी से माना जाता है नमबर दो अनेकांत बाहुबली मंदिर लोहारिया यह शांदार मंदिर इस्तित है बास्वाडा उदेपूर रोड पर बास्वाडा जिले की घड़ी तहसिल के लोहारिया में इस्तित यह प्राचीन मंदिर 27 फिट उची विशाल संगे मरमर की प्रतिमा के लिए पहचाना ज जाता है जो की एक मुस्लिम संत थे इस इस इस्थान पर भोरा मुस्लिम समुदाय का निरंतर अना लगा रहता है बोरा समुदाय का यह एक पवित्र इस्थान वाना जाता है नमबर चार आनन्द सागर लेक इस शानदार लेक का निर्मान लाची बाई द्वारा करवाया गया था इसलिए इसे बाई तालाप के नाम से भी पहचाना जाता है ये शांदार स्थान बांस्वाडा से उत्तरी हिस्से में इस्तित है यहां आपको पवित्र कल्प व्रक्ष का पेड़, एतियासी किस्मारक और छत्रियां देखने को मिलेगी इस इस्थान पे आपको 11, 12 और 15 शतापदी के हिंदू और जेन मंदिर देखने को मिलेंगे ये स्थान बांस्वाडा जिले का प्रमुक आकर्शन का केंदर है इस इस्थान का संबंध महाबारत काल से माना जाता है इस इस्थान का प्राक्रतिक नजारा निशित तोर पर आपके मन को महोलेगा नमबर साथ मदरेश्वर मंदीर बाश्वाडा अपने प्राचिन मंदीरों के लिए प्रसिद्ध है इसी श्रेणी में भगवान चीव का अध्भुद्धाम मदरेश्वर मंदीर शामिल है ये मंदीर प्राक्रतिक वातावरन और नजारों के लिए प्रसिद्ध है इस इस्था राजस्थान बास्वाडा से 16 किलोंटर की दूरी परिस्ति थे डेम के पास ही बने श्यांदार बगीचे और फववारों को देखने का आनंद आपको यहां प्राप्त होगा। माही डेम राजस्थान का दूसरा बड़ा डेम है। नमबर नो मानगर हील इस स्थान पर जनजाती समुदाय का महत्वपुन मेला मार्ग सिर्च की पूर्णिमा को लगता है जिसमें बड़ी संख्या में मध्यप्रदेश, राजस्थान और गुजरात से जनजाती समुदाय हिस्सा लेने और सम्मिलित होने यहां आते हैं। नमबर दस पढ़ हेडा यह स्थान बांस्वाडा की घड़ी तहसिल में स्थीत है और भगवान शिव के मंदिर के लिए पहचाना जाता है। बांस्वाडा से इसकी दूरी लगबग 22 किलुमिटर है। नमबर ग्यारा भीमकुंड परवदों के बीच में इस्थीत यह शांदा इस्थान अपने प्राकृतिक नजारों के लिए प्रसिद्ध है। इस्थानी लोग इसे फाटिक खान के नाम से भी पुकारते हैं। यह इस्थान गुफाओं के लिए भी विख्या थे। नमबर बारा तलवारा बास्वडा के नजदीक स्थीत यह प्रमुक परेटन इस्थल है जो इतियास का बेजोर नमुना है। इस इस्थान पर कई एतियासिक धरवरों को देखने का आनंद आपको प्राप्त होगा। नमबर तेरा कुपड़ा बास्वडा के करीब इस्थीत बास्वडा डुंगरपूर रोड पर मिरमीत यह शांदार इस्थान वेजव माता के मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। नमबर चौदा त्रीपूरा सुंदरी यह सुंदर इस्थान त्रीपूरा माता के मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। इस इस्थान को बास्वडा सहीत, शेत्र वासी, शक्ती के प्रतीक के रूप में पूजा करते हैं। यह स्थान बास्वडा के परेटन में अपना महतुप इस्थान इस्थापित करता है नमबर पंद्रा साई मंदीर ये स्थान बांसवाडा में सारवदीक देखा जाने वाले इस्थानों में से एक है साई भगवान को समरपीत इस स्थान पर भक्तों की अपार्शद्दा है सफेद पत्थरों से निर्मित ये शानदार मंदीर सन 2004 में निर्मित किया गया था दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देना वीडियो पुरा देखने के लिए धन्यवाद और आभार जय हींद जय बांसवाडा